हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी कॉनिक वर्ल्ड में हाज हम आपके लिए लेकर आए है एपिसोड 7 मौरल जंबी रिटन का आप हमें कमेट कर सकते हैं अपने सजेशन्स, क्वेस्चन्स और इंप्रूमेंट एडवाइसे और अगर आप हमारे चैनल पर नए है, तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ताकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहें तो एक सट्मिंट का ध्याद रखते होए शुरू करते हैं आसका वीडियो और वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दे कि ये कहानी है पैरलल यूनिवर्स की इसलिए यहाँ सुपर हिरोस के नाम अलग हो सकते है सबसे पहले हम देखते है आर्चेर का एवेंजर टावर जिसके बाहर नजारा देखकर ये समझने में देर नहीं लगती कि ये वर्ल बी इन्फेक्टेड हो चुका है हंगर से इस सब के बीच कोई कह रहा था मेरा नमबर वन क्या है मैं तुम्हें बताता हूँ मेरा नमबर वन क्या है आइवेंजर टावर में सारे सुपर हिरोस में बहुत चल रहेगी जहां सेंट्री मैन आफ कोल्ड कहता है याद है जब United Nations General Assembly ने अपने आपको सिकरेट विल्डिंग में बहुत कर लिया था उस पे कोई सर विल्डर ओफ कॉंटम बैंट्स कहता है ये तुम्हारा नमबर वन है मुझे तो लगाता ये गार्जा की वज़े से हुआ था तब Moon Knight World's Greatest Detective कहता है ये तो अजीब बात है उस पे सब मरीनेर बताता है जो कि King of Seven Oceans था तुम पागल हो रेनल्ट्स जब अटुमा और उसकी सेना मरीना ट्रेंज में चुपी थी ये सोचकर कि वो सेफ है उनका चेहरा देखने लायक था तबी थंडरा और फीमेल सोसाइटी की वारियर उमन कहती है चुप रहो मचले मानो उमन्स प्रिजन जो कौसर ने फोर्स बबल में केट कर लिया था वो था नमबर वन मैंने सिर्फ उने छेल दिया जब उन लोगों ने भागने की कोशिश की उस पे क्विक्सिलवर फस्टेस्टर मैन अलाइव या डेड कहता है वो तुमारा नमबर हो है तुमने कभी आदमियों का मास्क खाया भी है जिसे तुमें हमेशा परेज रहता है उस पे थंडरा कहती है मुझे अपनी वारियो रूमन बॉडी दूशित नहीं करनी सेंट्री कहता है मैं भी यही कह रहा हूँ तब मून नैट कहता है हाँ यूएन के लिए तुमारा ही नमबर वन होगा तब सेंट्री आगे बाताता है कि उसने उन लोगों को कैसे खाया था वो सभी मेरे दातों के नीचे कुछ ले जा रहे थे एक ही वक्त पर यह पॉपकॉ किले में हसी मजा करने में व्यस्त हो जबकि हमारी ट्रोफी रूम हमारा मजाक उड़ाते हुए कह रही है लटने के लिए दुश्मन और तबाह करने के लिए कोई जिंदगी नहीं बचिया हमने दूसरी दुन्हें की आर्मी जिसे अंडेड लीड कर रहे थे उन्हें हराया जोकि टेरिपोट हुए थे जहां वाइरस पहली बार देखा गया जहां पर अंडेड वास्प क्री के होम प्लेनेट पर उन्हें लीड करती दिखाई दी एक बार जब उन्होंने खुद को मटेरिलाइज कर किया शयार के थ्रोन वर्ड में तो लूकेज को लगा कि वो हमसे जीत हासिल कर सकता है कितना गलत था वो यहां तक कि ब्लैक पैंटर की सुपरियर कॉमबैट स्किल ग्रेटेस्ट स्कल्ड की अंडेड सेना भी एवेजर्स के सामने टिक नहीं पाई इस बैटल में मैंने अपनी वफाजरी बर्थ प्लैनेट से नहीं बर्कि हंगर से थे आगे सुपर स्कल्ड जाइंट मेंट पर चिला कर कहता है पिम हमारा सब्रक्ट तूट चुका है तुम यहां इस डाइमेंशन में और उपर मून पर कितने ही साल रह चुके हो फिर भी तुम अब तक वाचर के इंट्रेयरेटिट ट्रांसपोर्डर सिस्टिम का राज नह बजारों को फुटो स्टेक इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इस तरह की चेटचा रोख सके और यह कोड़ेट है एक लेंग्विज में जिसे समझने के लिए मैंने तीन ब्रेंस लाउज में लगाए है और तुमारे मदद से मैंने बारा लाउज एड़ किये है सही बायो उस पे सेंटरी कहता है मैं तुम्हें अपना पंच दूँगा वो भी तुमारे स्कल में और थनरा कहती है हम भूके है तो तुम हमारे लिए एक नया डायमेशन डूंडो नए खाने के साथ तभी मूननेट कहता है वरना हम तुम्हें वो सारे तरीके बताएंगे जो एक मुर वो दोड़कर जैवेर के पास जाकर पूचता है क्या तुम्हारे टेलिवेटिक स्कैनिंग ने सरीपो के जरीए कुछ खाने लायक मिला इस अरत पर तब जैवेर हाप बोलने पर पिक्सिलवर आगे कहता है चल्दी बताओ ओल्ड मैन वरना लेकिन इससे पहले वो आगे कु तो हमें पहले वहाँ जाना चाहिए और वो क्वीन जेट स्टार्ट करने को कहता है तब क्वीन जेट में बेटकर सेंट्रिक कह रहा था दरसल मुझे इसके बारे में सोचना चाहिए हमने अलग-अलग स्पीशिस तबाग की डाइनासोर्स, मेस्टाडोंस और इंसानी रिया सकते, वहाँ सेवेज लेंड में कई जिन्दिए उन्नक्ट और पूरी तरह से सुरक्षित होंगी, मैं एक गंटे बाद तो भूल हो जाओंगा और इसके बाद मैं अपना जवाब वापस लेता हूँ, यह सेवेज लेंड मेरा नंबर वन होगा, उस पे सभी सेंट्री की बा चीज़ का हमला होता है, और क्विन जेट का पंग टूपने के वज़े से वो नीचे आकर बलास्ट हो जाता है, उस पे स्पाडर मैं कहता है, तुम लोग लखी हो जो तुम पहले ही मर चुके हो, इसलिए मैं इस अंड लाइफ से बाहर निकलना चाता हूँ, जब से मैंने मे मेरा सब कुछ खो दिया, जो मेरे दुनिया में था मेरे पास, और अब इस मुल्टी वर्स से तुम जैसे फ्लैश इटर्स का सफाया करना है, हमेशा के लिए, तब स्पाडर मैन के साथ हम देखते है, हल्क, रेमपेजिंग रेज मॉंस्टर, आयरन मैन, जॉंबी किलिंग व अच्छा है न, तब आयरन मैन कहता है, तुम लोग एक पुरनी ट्रिक में फस गए, तब ही उल्वरीन कहता है, कि गोल्डन बॉई मेरा है, लेकिन हल्क उस पर कहता है, नहीं, गोल्डन मैन हल्क का है, हल्क ने सोचा था, गोल्डन मैन हल्क का दोस्त है, गोल्डन मैन हल्क क और हस्ते हुए पूछता है अब तुम्हें केसा लगा गॉल्डन मैन तब सेंटरी कहता है मुझे इसके लिए माफ करना मेरे दोस्त लेकिन ये परसनल नहीं है तुम समझे सकते हो तुम्हें एक इंपोर्टन कॉंपिटिशन हो मेरे लिए और ऐसा करने से मुझे तीन कुना फ कोड़ी अपने आर्मर से फायर रिलीज करके उन्हें जलाते हुए कहता है मेरे पास है तुम्हारा फ्लैश तुम लोग चीम रोड्स को अपने जे सक अभी नहीं बना पाऊगे जब भी मुझे बाइट किया गया मैने वहीं सक कट किया जो बाइट किया था और उसे स्टार् दो है मेरे 60% और गंस अभी काम कर रहे है तुम इस प्लैनेट का अख्रेव अचा मास खाना चाते हो तो आकर खालो उस पे सब लोग आपस में लड़ने लगते है जहां मून नैट रोड़े से कहता है अच्छा हुआ तुमने इतनी अच्छी तरह से पूछा तब अपनी मू कर लेना और उस फिर ठंडा कहती है तुम कुन होते हो मुझे ओर दिने वाले तब हन्रा का पेर पकड़ कर कहता है बंड में हपका दोस्त है और उसीने हलक को सिखा आया सारे जौन्बिज को मारना पड़े गा तब थंडरा कहती है छोड़े मुझे बदते में लेकिन हल्क अ पुड़े करके कहता है, हलक आद्मी नहीं, हलक सिर्फ हलक है और वो सबसे ज्यादा भूका है, लेकिन तब इघ्व 14 लेकर लेकर भागते होे कहता है, मून नाइट मुझे मिल गया, तब स्पाईडी कहता है, जाख लाकरी मूखा मिला है, अपने आपको साबित करने का और अपनी गलती सुदारने का तब हल्क ट्विक्सिलवर को रोपने की कोशिज करते हुए कहता है बग मैन लड़कियों के तरह रोना बंद करो स्पीडी मैन को हल्क रोकेगा स्पाइडी उस पे बताता है मैंने सालो लगा दिये परफेक्ट वेपन बनाने में जोईने मार सके और अपनी नसे शूट करते हुए कहता है नसे शूट करना अब भी दर देता है और वो नसे जाकर ट्विक्सिलवर सर पे जाचपकती है जिससे उसका सर टूट कर अपनी बॉड़ी से अलग हो जाता है उस पे स्पाइडी आगे बताता है निक्रोसिस ने मेरे एम पर कोई खास असर नहीं डाला तब विक्सिलवर का कटा सर अपने पेरों से तेज जोडने को कहते हुए उस कनिस्टर को दुस्मनों के हाथों से दूर ले जाने को कहता है उस पे स्पाइडी किसी को उसकी बॉड़ी रोपने को कहता है और इसके लिए रोडी से मदद मागता है लेकिन रोडी फाइड में बिजी होने के वज़े से उसकी मदद नहीं कर पाता तबी दूसरी तरफ सेंट्री उल्वरीन से लड़ते हुई कह रहा था ये तो मिसमाच है तुम्हें नहीं लगता लिटल मैन उस पर उल्वरीन कहता है जिस तरह से मैं देख रहा हूँ हम इस वक एक अनस्टोपेबल फोर्स से डील कर रहे है मैं वो नहीं भूल सकता जो तुमने किटी प्रैड के साथ किया कॉसर ने उसे पानी के नीचे पकट लगा था जब तक उसका दम नहीं गुट गया और उसे मजबूर किया अपने सॉलिट फॉर्म में आने को और फिर सब मरीनर ने इससे पहले वो आगे कुछ कहता सेंट्री उसे मारकर दूर फिकते हुए कहता है टचिंग पर बेई तुका है और मैं तुमारे लिए अनस्टोपेबल फोर्स और इन्मोवेबल अबजेक्ट दोना ही हूँ उसपे वुल्वरिंग कहता है अनस्टोपेबल अगर तुम अनस्टोपेबल हो तुमें भी कटेबल कामें लंबे समय से हो और इतना केकर वुल्वरिंग अपने क्लॉज सेंट्री के आरपार कर देता है तब सेंट्री के शेरे से एनर्जी रिलीज होने लगती है जिसपे वो कहता है इडियट कै तुम मिलियन एक्स्पोडिंग सेंट्स की पावर रिलीज करना चाते हो और वो फिर से वुल्वरिंग को दूर फेकता है और एनर्जी कुल में कंटेंड करके कंट्रूल करने के कोशिश करता है लेकिन तबी वो टेलिपोर्ट हो जाता है और वो टेलिपोर्ट होता है मून पर जाह उससे जैंट मैं कहता है मुझे माफ करना इतनी वास्ट रे कास्ट करने के लिए ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ओट्रीज के टेलेपोर्टरिंग बिम का काम करने का तरीका मुझे नहीं पता और मुझे इसे की ज़रूरत भी थी तब सेंटरी कंटेनर में बंदुआ कह रहा था बिम तुमाकिर करना क्या चाहते हो तब बिम कहता है मैंने सुबात जूड बोला था मैं सालों से जानता था कि वाच्चेर के इंटरडाइमेजनल टेलेपोर्टर का काम करने के लिए क्या चाहिए एक प्रॉपर पावर सोर्स जैसे मिलियन एक्स्प्रोडिंग संस अब तीरज रखो और इंतजार करो और खुद के कम ज़र होने का इस मैंगनेटिक पॉटल में बंद होकर मैं इसके लिए निव एमेजनस का शुक्र गुजार हो तब सेंट्री उसे धंकाता है कि इसी हिम्मत मत करना और मुझे आज़ाद करो तब पीम कहता है ये काम कर रहा है टैमेसल पोटर काम कर रहा है एक नया डैमेंशन पूरे मास के साथ तब स्पाइडी क्विक से लवर का पीचा करते हुए कह रहा था निव एमेंजस हम इन्हें एक और वर्ड बोल्ट करने नहीं दे सकते रोको इन्हें और इसके लिए कैनिस्टर को खोलो उस पे आरिन में कहता है कॉपी डैड वेवेडेड इट सिंकिंग मिसल तो हम पर काम नहीं करेगी लेकिन हम मोचल सेंसर ओवारेड इस्तमाल कर सकते है और वो कहता है लोगन अब वो करो जिसमें तुम बेस्ट हो तभी पिक्सल वर मेंसल के तमके में मारा जाता है और कैनिस्टर उससे दूर चला जाता है तभी लोगन अपने क्लॉस से वो कैनिस्टर काट देता है जिसमें से बाहर रेड निकलती है उसमें मूननेट कहता है सैंड तुम्हारा सिक्रेट वेपन हमारे के लाफ सैंड है क्या हम इससे इंप्रेस होंगे तब स्पाइडी कहता है तोनी स्टाप नहीं नेनाइट स्टेवलब किये थे जो डिसीज और डिकेड फ्लैस पर अटेक करते है जो हमारे लिए एक अभिशाप है उनके साथ एक ए प्राब्लिम थी जब वोडी मैंने मेरे पास लेकर आया तब हूँ हवा में फैलाई नहीं जा सकते थे तो मैंने एक पुरने दोस्त को डूंडा उसे ठीक किया उस दवाई से जिसे मैंने बनाया था जंदा वोलवरिम के इलिंफेक्टर वाले खुन से और मैंने उसकी बोडी नैनो मशीन के साथ बाढ़ दी और तब हम देखते हैं सेंड मैंन को जो अब एक लिविंग नैनाइट स्वाम बन जोगा था और उसने सभी जंबिस को अपने चपेट में ले लिया था पैड़ी उस नैनाइट सेंड में मरते हुए कह रहा था थेंक्यो फ्लिंड मेरी जिन और आंट में का बाल्दा लेने के लिए उस पे सेंड मैं कहता है अब तुमसे चुटकारा मिलेगा गंदे संकी कही के तबी मेगनेटिक पोडल में बन सेंडरी पोच रहा تा बाहर क्या हो रहा है कोई बाहर है तो मुझे बाहर निकालो अगर तुम जालते हो कि तुमारे लिए सही क्या है तबी चैट में मरने के बाद उसके कोस्टूम में से प्योट उनर்जी बाहर निकलती है जो कि थी वाच्चर की प्योर एनर्जी, जो कह रहा था फैसिनेटिंग, तब सैंट में पूछता है, उन्होंने मुझसे कहा था कि आप मर गए, उस पर वाच्चर बाता है, मुझे यकिन है कि उन्होंने कहा होगा, लेकिन अनन्द सदियों पेले मैंने और मेरे वाच्चर भा करने का, और समय ने हमेशा की तरह एक पर्फिक्ट सलूशन दिया, जो हुआ उससे हम बदल दो नहीं सकते, लेकिन कंटेंग कर सकते है, और वाच्चर अपनी पावर से सेंट्री को टेलिबूट करने लगता है, जिस पर सेंट्री कहता है, तुम्हें क्या कर रहे हो, और जो मैंने अब्जर्व किया, टैमेशनल पोर्टल थोड़ी दर के लिए खुला रहेगा, इस चीत से अंजान उस दुन्या के लोगों ने ये सुन लिया है, कि ये चीज़ वहाद टकरने वाली है, असमन में एक चमक और पादलों में लहर के साथ, उस दुन्या के ये लोग जान चुके है, ये आतंक कभी खत्म नहीं होगा, चुकि सच में ये शुरू ही नहीं हुआ, और तब तक ये भूख्शान नहीं होगी, जब तक ये खुट कोई ना तबा कर दें।